नमस्कार, मैं Jyotishacharya Sanjay आप सभी का matv पर Kya Bolte hai Tare में हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज के इस प्रोग्राम में सबसे बड़ी बात हम करेंगे कि सूर्य का जो राशि परिवर्तन हो रहा है। सूर्य अभी इस समय मीन राशि में है, चौदह तारीख से वो मेष राशि में जाएँगे। मेष राशि में क्या होता है, सूर्य की पोजीशन बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाती है, राजयोग का निर्माण होता है। वहाँ पे पहले से ही बुध भी हैं, लेकिन राहु भी हैं। वहाँ जाने से क्या होगा कि ग्रहण योग का निर्माण होता है। सूर्य की पोजीशन जो उच्च की है, जो प्रभाव उच्च का मिलना चाहिए वो प्राप्त नहीं होगा। काफ़ी राशि वालों के लिए ये चीज़ खराब है, काफ़ी राशि वालों के लिए कुछ अच्छा हो सकता है, क्योंकि सूर्य को धरती का प्राण बोला जाता है। देखिए, धरती पे जो भी चीज़ हम फूड खाते हैं वो सूर्य के कारण होता है। सूर्य का प्रभाव रहता है, उसके जो हम चीज़ें खाते हैं वो चीज़ें हमारी बॉडी में जाती हैं, उसका प्रभाव क्या है हमारे शरीर पे, हमारे जीन पे, हमारी सोच पे पड़ना स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो एक महीने सूर्य का प्रभाव रहने वाला है, देश और दुनिया के लिए अच्छा नहीं माना जा सकता। सभी राशि वालों के लिए कुछ ना कुछ नुकसान वाली चीज़ बन सकती है, क्योंकि सूर्य राजा है। सूर्य हमारी सभी की, हम सभी की राइट आई जो है, आंख का कारक माना जाता है। सूर्य हमारी एक राइट आंख का, चंद्रमा लेफ्ट का माना जाता है, हड्डियों का कारक माना जाता है। हमारे शरीर में जितने भी बोन है, बोन को जो पावर देता है, कैल्शियम देता है, वो सूर्य है। बॉडी में विटामिन जो डी है, कई में डेफिशिएंसी हो जाती है, विटामिन डी की कमी हो जाती है, वो सूर्य कारक माना जाता है। सूर्य का देखिए, अंधेरे में कई व्यक्ति डिप्रेशन में चले जाते हैं जब सूर्य की लाइट प्राप्त नहीं होती प्रॉपर, तो ये सारा चीज़ सूर्य के कारण हो जाती है। यानी कि जीवन के हर पहलू पे, हमारा हर जैसे पार्ट पे सूर्य का जबरदस्त प्रभाव होता है कि सूर्य हमारे को किस प्रकार से असर दिखाएगा, ये हम सबकी जन्म कुंडली पे निर्धारित हो जाता है। देखिए, प्रत्येक व्यक्ति की जन्म कुंडली में सूर्य की पोजीशन अलग है। कुंडली में बारह घर होते हैं, किसी के फर्स्ट हाउस में बैठा है, किसी के सेकंड हाउस में बैठा है, किसी के टेंथ हाउस में बैठा है, उसके अनुसार हमारे को फल प्राप्त होता है। आज मैं सूर्य का राशि के अनुसार क्या प्रभाव पड़ने वाला है एक महीने के लिए आपको वो बताऊंगा, लेकिन उसके अलावा एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि ये जो हमारे ऊपर जो प्रभाव पड़ेगा, अच्छा भी पड़ सकता है, ज़्यादा खराब भी पड़ सकता है, ये सभी की जन्म कुंडली में सूर्य की पोजीशन के ऊपर निर्भर करेगा।
क्योंकि इस समय देखिए अगर ग्रहों के गोचर की स्थिति दे, देखी जाए, ग्रह कहाँ पे हैं, मेष राशि में पहले से ही राहु बैठे हुए हैं। उसके अलावा वहाँ पे बुध का भी विराजमान है, यानी बुध भी कंजंक्शन में बैठे हुए हैं। तो राहु और बुध के कारण एक जड़त्व योग बन जाता है, यानी वो बुद्धि को खराब कर देता है। जिस व्यक्ति की भी जन्म कुंडली में बुध का, जुपिटर का, सॉरी मरकरी का और राहु का कंजंक्शन होता है या दृष्टि होती है, ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में डिसीजन नहीं ले पाते, क्योंकि राहु क्या है, राहु डिस्टरबेंस दे देता है, व्यक्ति डाउट में आ जाता है कि मेरे ऊपर अच्छा असर पड़ेगा नहीं पड़ेगा। क्योंकि कुछ चीज़ें होती हैं कि हमारे जीवन पे असर डालती है लेकिन पता नहीं चलता। ज्योतिष के द्वारा हम इन चीज़ों को पकड़ सकते हैं, ज्योतिष के द्वारा हम इन चीज़ों को हटा सकते हैं। जैसे कई व्यक्तियों को आप देखते होंगे कि बोलते हैं, अटक अटक के बोलते हैं, उनका जैसे होता है बुध ग्रह खराब होता है, बुध ग्रह की डिग्री खराब होगी, अस्त होगा, जहाँ थोड़ा उसकी पोजीशन अच्छी नहीं होती, अच्छी जगह नहीं बैठा होता, जिसके कारण ये दोष हो जाता है। पहले से ही देखिए वहाँ पे इस समय योग बना हुआ है और उसके बाद क्या होगा कि सूर्य भगवान भी वहाँ पे जाने वाले हैं, त्रिग्रही योग बन जाता है। जब भी ग्रहों का कोई योग बनता है, एक घर के अंदर तीन घर ग्रह बैठते हैं, चार बैठते हैं, पांच बैठते हैं, तो ये हमारे जीवन पे असर डालते हैं। इस समय देखिए क्या होने वाला है, मेष राशि के अंदर इस समय पहले से ही राहु हैं। जो मेष राशि वाले देखिए, अगर आपकी मेष राशि है, आठ दस महीने से आपकी लाइफ में काफ़ी उतार चढ़ाव चल रहा है, क्योंकि राहु पहले से ही वहाँ बैठे हुए हैं। अब बुध भी रहेंगे वहाँ पे, 21 तारीख तक बुध भी वहाँ पे रहने वाले हैं, तो उसके कारण थोड़ा और ज़्यादा ट्रबल आ जाती है। व्यक्ति अपने जो डिसीजन लेना चाहता है नहीं ले पाएगा, क्योंकि देखिए ग्रह असर कब दिखाते हैं, गोचर में उसकी पोजीशन देखी जाती है, दशा देखी जाती है, अंतर्दशा देखी जाती है, प्रत्यंतर दशा देखी जाती है कि जब भी वो चीज़ आती है, अगर आपकी जन्म कुंडली में खराब है या किसी की जन्म कुंडली में वो ग्रह खराब है, दशा अंतर्दशा देख के पता चलता है कि हमारे जीवन पे असर क्या पड़ने वाला है। किसी की जन्म कुंडली में कोई ग्रह खराब है, कोई मीनिंग नहीं रखता, जब उसकी दशा अंतर्दशा प्रत्यंतर दशा आती है, व्यक्ति के जीवन पे उतार चढ़ाव आने लग जाता है कि एकदम उसका जीवन बदल जाता है। वो सोचता है कल तक तो मैंने सोचा भी नहीं था, आज ऐसा कैसे हो गया। क्योंकि ये ग्रहों का जब भी गोचर होता है, कंजंक्शन होता है, आपस में बैठते हैं, युति करते हैं, एक ही घर में तीन तीन ग्रह बैठते हैं, हमारे ऊपर जीवन पे बहुत ज़्यादा असर रहता है। और ग्रहों की क्या पोजीशन है, किसी की जन्म कुंडली में सूर्य उच्च का बैठा है, इस समय जो ग्रहण योग बनेगा उसके कारण उसके जीवन पे जो अच्छा प्रभाव होना चाहिए नहीं होगा। क्योंकि देखिए कहा जाता है कि जब सूर्य उच्च का होता है राजयोग का निर्माण करता है।
राजयोग का मतलब होता है कि व्यक्ति अपने जीवन में राजा के समान लाइफ जीता है। अगर किसी की जन्म कुंडली में सूर्य उच्च का बैठा होता है, व्यक्ति राजा के समान लाइफ जीता है, चाहे कहीं पर भी वो जन्म ले, छोटे से छोटे परिवार में जन्म ले, जिसका सूर्य नंबर एक में बैठा होता है उसका जीवन अच्छा जाता है। क्योंकि सूर्य क्या है, धरती का प्राण है। धरती को जो चलाने वाली चीज है सूर्य है। सूर्य अभी ना निकले, देखिए कई तरह की क्या होगा, बैक्टीरिया आ जाते हैं, कई तरह की कुछ ट्रबल आ जाती है, तो हमारे जीवन को नुकसान देने लग जाती है। अभी क्या हो सकता है, देखिए राहु का कंजंक्शन बन रहा है, युति बन रही है, राहु का और सूर्य का आपस में योग बनने से क्या होगा कि बीमारियाँ ज़्यादा फैल सकती हैं, नुकसान ज़्यादा हो सकता है, व्यक्तियों को डिसीजन लेने में ट्रबल आ सकती है कि हमारे जीवन पे असर कैसा पड़ सकता है। क्योंकि ये जो सूर्य का कॉम्बिनेशन बन रहा है ये अच्छा नहीं माना जा सकता, क्योंकि एक ग्रहण योग बनेगा और 20 अप्रैल को वैसे भी सूर्य ग्रहण लग रहा है, उसके बाद भी सूर्य की पोजीशन उसी घर में रहेगी। तो कुल मिला के ये आने वाला समय जो है एक महीने का नुकसानदायक रहेगा। राशि के अनुसार मैं आज आपको बताऊंगा कि किस किस राशि वालों को क्या ध्यान रखना चाहिए ताकि वो अपने जीवन में जो उतार चढ़ाव आ रहा है उससे वो बच सके। सबसे पहले अगर हम राशि की बात करते हैं, राशि को लेते हैं मेष राशि। देखिए अगर आपकी एरीज मेष राशि है, मेष राशि वालों के लगन में ये चीज बन रही है। लगन क्या होता है, शरीर है आपका, दिमाग है, वहां पे पहले से ही बुध है, बुध और राहु की युति बनी हुई है, सूर्य भी आ जाएंगे तो एक जो पोजीशन है थोड़ी ज़्यादा खराब हो सकती है। अगर आपकी मेष राशि है, इस समय आपको अपनी वाणी पे, अपने गुस्से पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। कोई भी डिसीजन लेना सोच समझ के लीजिए, क्योंकि देखिए ग्रहों की ये युति क्या कराएगी आपको, जल्दबाजी में कोई डिसीजन लेने का सोचेगा कि मैं काम जल्दी जल्दी करूं, कुछ अच्छा करूं या कुछ करूं, व्यक्ति डिसीजन नहीं ले पाएगा क्योंकि बुध भी वहां बैठा हुआ है। बुध की युति, राहु की, राहु देखिए खराब ग्रह माना जाता है, बुध के साथ राहु, राहु के साथ सूर्य, अगर सूर्य और राहु की युति होती है तो ऐसे व्यक्ति क्या होता है कि बुध आदित्य योग का निर्माण होता है। व्यक्ति में बहुत ज़्यादा ब्रेन होता है, व्यक्ति ब्रेन अपना यूज कर सकता है, जिसकी भी जन्म कुंडली में बुध आदित्य योग का निर्माण होता है वो तब होता है जब सूर्य और बुध एक ही घर में बैठे होते हैं। अच्छा योग बन रहा है, लेकिन राहु के कारण जो अच्छे प्रभाव मिलने चाहिए, अगर देखिए इस समय राहु की पोजीशन जाना होती, बहुत अच्छा योग बन रहा है, राजयोग बन रहा है, बुध आदित्य योग बन रहा है, लेकिन राहु के कारण जो प्रभाव मिलना चाहिए मेष राशि वालों को नहीं प्राप्त होगा। संतान की तरफ से कष्ट हो सकता है, क्योंकि पंचम भाव का मालिक है, पंचम भाव क्या आपकी संतान है, बुद्धि है।
दिमाग के कारण कुछ जल्दबाजी में आप डिसीजन ले सकते हैं। जब बुद्धि आपकी भ्रमित हो सकती है, भ्रमित का मतलब कि जो आपने डिसीजन लेने हैं नहीं ले पाएंगे अच्छे, गलत डिसीजन भी ले सकते हैं इस पीरियड में एक महीने के लिए। देखिए, कोई भी अगर आप डिसीजन लेते हैं सोच समझ के लीजिए, जल्दबाजी में मत लीजिए, नहीं तो वहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। नुकसान देखिए संतान की तरफ से भी हो सकता है, क्योंकि पंचम भाव का मालिक है। पंचम भाव आपका ब्रेन है, पंचम भाव आपकी संतान है, तो एजुकेशन से भी संबंधित चीज़ें आ जाती है। यदि आप स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट को भी इस समय अपना पढ़ाई में बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा। अगर किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो इस पीरियड में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान लेके चलना होगा, नहीं तो ट्रबल आने वाले समय में आ सकती है। वाहन चलाते समय आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। और देखिए, वैसे ही मैंने आपको बताया, हम सभी का, किसी का कोई भी लगन है, कोई भी राशि है, हम सभी की राइट आइज सूर्य कंट्रोल करता है और लेफ्ट आइज क्या है, चंद्रमा कंट्रोल करता है। तो आंखों से संबंधित प्रॉब्लम आ सकती है अगर आपकी मेष राशि है। अगर आप देखिए आपकी मेष राशि है, अगर आपको हार्ट की प्रॉब्लम है, ब्रेन की प्रॉब्लम है, आपको मेडिसिन प्रॉपर टाइम से लेनी पड़ेगी, नहीं तो आने वाले समय में कुछ भी ट्रबल हो सकती है, हेल्थ से संबंधित इशू आ सकते हैं। क्योंकि लगन है, लगन हमारा शरीर है, हमारी बॉडी है, हमारा ब्रेन है। लगन क्या करता है, हमारे ब्रेन को कंट्रोल करता है, पूरी बॉडी का जो ब्रेन है, हेड को मेन माना जाता है। वहाँ पे ये कॉम्बिनेशन बनने से क्या होगा कि दिमाग से संबंधित अच्छे डिसीजन नहीं ले पाएंगे। हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में बगैर बात के वाद विवाद हो सकते हैं इस पीरियड में वन मंथ के लिए। इन चीज़ों का ध्यान रखना होगा। यानी कोई भी डिसीजन लेते समय सोच समझ के लीजिए, अपने ब्रेन को जितना शांत रख सकते रखिए, बगैर बात के वाद विवाद में मत उलझिए। किसी को जैसे होता है कि राय मत दीजिए कि आप ऐसा कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आप फंस सकते हैं अगर आपकी मेष राशि है तो। तो मेष राशि वालों को अपना सेहत का ध्यान रखना होगा, हेल्थ से संबंधित, परिवार से संबंधित, लेन देन के मामले में अपनी, जैसे अगर आप शादीशुदा है तो अपने वैवाहिक जीवन का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रख के चलना होगा, नहीं तो ट्रबल आ सकती है। वैसे अच्छा योग बन रहा है, लेकिन राहु के कारण चीज़ें सारी उल्टी हो सकती हैं। बुधादित्य योग बन रहा है, ये सूर्य उच्च का बैठा है, राजयोग का निर्माण करता है। अगर केंद्र में ये चीज़ बन रही है तो बहुत अच्छी चीज़ मानी जाती है, लेकिन राहु के कारण चीज़ें नेगेटिव प्रभाव ज़्यादा दे सकते हैं, इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो अगर हम अब दूसरी राशि की बात करते हैं, टोरस वृषभ राशि के लिए। देखिए, अगर आपकी वृषभ राशि है, वृषभ राशि का जो है ये आपके द्वादश भाव में बन रहा है, बारहवां भाव। बारहवां भाव क्या होता है? हानि का भाव माना जाता है, दुख तकलीफ का भाव माना जाता है। बारहवां भाव क्या होता है कि आपका जो हस्बैंड वाइफ के रिलेशन का भाव देखा जाता है, वहां पे बनने से क्या होगा कि आपको इन चीज़ों में ट्रबल हो सकती है।
पैसे के लेन देन में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा इस समय। यदि आप पैसा लेते हैं, देते हैं, सोच समझ के लीजिए, धन की हानि हो सकती है या धन का खर्च हो सकता है। बगैर बात बगैर बात की यात्राएँ आपकी हो सकती हैं, क्योंकि इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा यदि आपकी वृषभ टोरस राशि है तो। कि बगैर बात की टेंशन हो सकती है, धन की हानि हो सकती है। किसी को इस समय देखिए, अगर आप गवाही देते हैं, विटनेस देते हैं तो बहुत सोच समझ के दीजिए, नहीं तो आने वाले समय में आप फंस सकते हैं। क्योंकि ग्रहण योग में अगर आप कुछ भी कार्य करेंगे, अगर आपको अच्छा लगता है, आपको यह नहीं पता कि इसकी एंडिंग कैसी होगी। क्योंकि शुरू में व्यक्ति सोचता है अच्छी चीज़ होगी, एंडिंग के समय आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है अगर आपकी वृषभ राशि है। वृषभ राशि वालों को पैसे के लेन देन में, वैसे देखिए वृषभ राशि का समय अच्छा चल रहा है, इसमें वीनस की पोजीशन अच्छी चल रही है, लेकिन सूर्य की ये पोजीशन आपको नुकसान दे सकती है। हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में ट्रबल हो सकती है, या तो वाइफ की तबीयत खराब हो सकती है, या वाइफ से कुछ डिस्प्यूट ऐसे हो सकते हैं जो आने वाले समय में आपको नुकसान दे सकते हैं। इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। अब हम तीसरी राशि की बात करते हैं, मिथुन राशि जेमिनाइज के लिए। देखिए ग्यारहवें भाव में आपकी ये योग बन रहा है, सूर्य उच्च का बैठा है, बुधादित्य योग भी बन रहा है, लेकिन राहु के कारण आपको नुकसान हो सकता है। लेकिन ज्योतिष के अंदर ये बोला जाता है कि ग्यारहवें भाव में कोई भी ग्रह बैठता है, अच्छा बैठता है, खराब बैठता है, वो फल अच्छे देता है। तो यहाँ पे आपको मिला जुला असर रहेगा। अच्छी भी चीज़ हो सकती है, आपका व्यवहार कैसा है, आपकी सोच कैसी है, उसके ऊपर भी ये चीज़ डिपेंड हो सकती है। क्योंकि हर ज्योतिष का कोई भी धार्मिक ग्रंथ है उसके अंदर ये चीज़ लिखी जाती है कि ग्यारहवें भाव में अगर आपका मंगल है, राहु है, शनि है, क्योंकि लाभ का मालिक है ये, तो कोई भी ग्रह बैठता है वहाँ पे शुभ अच्छे ही फल देता है, खराब फल नहीं देता, चाहे कितना भी कोई खराब ग्रह बैठ जाता है। ये युति बन रही है। इस समय क्या होगा कि धन लाभ के योग बन सकते हैं, लेकिन गलत रास्ते पे जाने से बचिए, क्योंकि आपको कई बार व्यक्ति सोचता है कि कुछ उल्टा सीधा करके मैं पैसा कमा लेता हूँ। इस पीरियड में अगर गलत वे से अगर आप पैसा कमाते हैं तो वहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है अगर आपकी मिथुन जेमिनाइज राशि है तो। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। और देखिए संतान से संबंधित कोई कष्ट थे, संतान से संबंधित आपको कोई ट्रबल थी, इस पीरियड में यदि आप उन चीज़ों को निपटाना चाहें निपटा सकते हैं, क्योंकि ग्रहों का ये सीधा योग आपके पंचम भाव पे पड़ रहा है। संतान से संबंधित, संतान से संबंधित अगर कोई दुख तकलीफ थी उसको निपटाना चाहते हैं, इस समय देखिए धन की इन्वेस्टमेंट, अगर आपके पास पैसा कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, एक महीने के लिए सोच समझ के करना होगा, क्योंकि ग्रहण योग में किया गया कार्य आने वाले समय में नुकसान दे सकता है, ये आपको सोच के चलना पड़ेगा। अगर पहले से ही देखिए कोई आपकी चीज़ चल रही है तो उसको कंटिन्यूस रखिए, नहीं तो बाद में ट्रबल आ सकती है। क्योंकि ग्रहों की ये पोजीशन हमारे को ये बताती है कि कब हमारे को क्या चीज़ करना चाहिए, कब क्या चीज़ नहीं करना चाहिए। अब हम अगली राशि की बात करते हैं, कर्क राशि के लिए।
तो ये चीज़ों का देखिए क्या रहता है कि ग्रहण योग के कारण हमारे को क्या असर रहेगा। अच्छा भी हो सकता है अगर आपका व्यवहार अच्छा है, पूजा पाठ करते हैं, आप दान पुण्य करते रहते हैं इस पीरियड में, तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा फल देगा। अगर नहीं करते तो वहाँ पे ये चीज़ें नुकसान दे सकती हैं, क्योंकि हर चीज़ हमारे व्यवहार पे और हमारी जन्म कुंडली में बैठे हुए ग्रहों के ऊपर होती है कि आपके ग्रह कैसे बैठे हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। आगे कर्क राशि के बारे में बात करेंगे, लेकिन समय एक छोटे से ब्रेक का और है। ब्रेक के बाद इस इसको सारी चीज़ें बताएंगे कि हमारे जीवन में क्या-क्या असर कर सकता है। और देखिए ग्रहण से संबंधित अगर आपको कोई दुख तकलीफ है, आप चाहते हैं कि आपकी जन्म कुंडली में सूर्य की पोजीशन कैसी है, कौन सा प्लेनेट कहाँ बैठा है, अगर आप कुछ एडवाइस लेना चाहते हैं मेरे से संपर्क कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है O seven four three two triple one four five two. इस पे बात करके आप अपने जीवन के बारे में जान सकते हैं। अभी समय एक छोटे से ब्रेक और है, ब्रेक के बाद फिर कंटिन्यूस करते हैं, तब तक के लिए थोड़ा सा इंतजार।
Dad.
Mum?
Can we chat about releasing some equity from the house?
Don't roll your eyes.
You deserve it. Do all the things that you said you'd do.
But never have.
You've put so much into this home.
I think.
It's time you take a little back out.
With Aviva Equity Release, you can safeguard a proportion for inheritance and continue to own your home with a no negative equity guarantee. Call free 0808 239 4000 today.
Play Happy Tiger Bingo for the most rawsome bingo winning experience. Discover hidden treasure when you win one, two, three, or four money-making rows. The mega prize is always in play with the chance to win two and a half grand. Join our fun and super social bingo experience today. Simply search for Happy Tiger Bingo. Happy Tiger Bingo. Low stakes, roaring bingo fun.
At TalkTalk, get our most reliable connection ever for a great price. Our full fibre plans start from just £26 a month for 24 months. Connect with confidence thanks to award-winning reliability. Stream seamlessly with ultra-fast speeds up to 944 megabits per second. Using full fibre, the UK's most reliable broadband technology, from just £26 a month. Search TalkTalk Full Fibre for deals that make sense sense. TalkTalk.
This is an urgent appeal from the charity WaterAid. Every day, children like Safia have to walk miles to collect water like this. Water so dirty it could kill them. But they have no choice.
Every day, babies have to drink water that is teeming with insects and bacteria. Their mothers know it could kill them, but they have no choice. Today, more than 800 children will die from poor sanitation, hygiene, and dirty water. They drink it because they have no choice. But you do. Today, you can choose to give children like Safia clean water and change everything. Text or call WaterAid now to give just £2 a month. Your £2 a month will help communities install pipes, pumps, and taps. Your £2 a month will help bring children clean water for life. We've already brought clean water to over 28 million people, but it's simply not enough. So please, text the word water to 78866 or call 0800 088 7700. Please act now, because until we reach every child like Safia, they'll have no choice but to keep drinking dirty water that could kill them. Thank you.
Life insurance from just £1 a month. And no gobbledygook. Look, mate, gobbledygook. Sign up and you won't pay for your first two months. Dead happy. Really affordable life insurance.
When Tony passed, we wanted to celebrate him his way. All he ever spoke about was bite this, bite that. I'll never forget our first date. Huge grin on his face as he rode up on that big noisy thing. And that's exactly the way he'd want to be remembered.
At Co-op, we know everyone is different. That's why we offer funeral plans to funeral services that are personal every step of the way. Co-op, it's what we do.
Glasses Direct. Right now, get two pairs for £15 with lenses. And with free returns, no quibbles. Go to glassesdirect.co.uk.
Change, oh change, it happens so fast.
For the life you're making, Etsy has it.
नमस्कार, ब्रेक के बाद से फिर आपका एक बार स्वागत है Kya Bolte hai Tare में। अभी हम बात कर रहे थे कि सूर्य ग्रह जो राशि परिवर्तन कर रहे हैं, संक्रांति के बाद हम सभी की राशि पे असर क्या रहेगा। क्योंकि देखिए, जब भी ग्रह अपनी चीज, घर बदलता है, पोजीशन बदलता है, हम सभी के जीवन पे, चाहे आपकी कोई सी भी राशि है, तरह तरह के डिफरेंट डिफरेंट असर पड़ते हैं। कईयों के लिए अच्छा पड़ता है, जैसे देखिए ग्रहण योग अभी मैंने आपको बताया, जेमिनाइज मिथुन राशि वालों के लिए अच्छा हो सकता है, धन से संबंधित, कार्य से संबंधित हर चीज, लेकिन व्यवहार भी आपको अच्छा रखना पड़ेगा। ज्योतिष ये सिखाता है, ज्योतिष आपको बताता है कि ऐसी चीजें हो सकती हैं, सारा कार्य आपके हाथ पे है।
देखिए, ज्योतिष के अलावा हमारे देखिए धर्म ग्रंथ क्या बोलते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को आधा घंटा अपने जीवन के लिए देना चाहिए। कैसे देना चाहिए? कि आपको मेडिटेशन करना चाहिए, आपको अपना ध्यान अंदर की तरफ़ लेके जाना चाहिए। आप देखिए, रोज दुनिया में देखते होंगे कि वो व्यक्ति शरीर छोड़ के चला गया, बाद में झगड़े हो रहे हैं, पैसे के लिए डिस्प्यूट हो रहा है, साथ कुछ नहीं जाता, सभी को मालूम है, फिर भी व्यक्ति पाने की चाह में आगे बढ़ता है। और जब आधा घंटे का मेडिटेशन जाएगा अंदर हमारे शरीर में, जो नेगेटिव प्रभाव है खत्म करता है। कि जीते जी व्यक्ति सब चीज बांट के जाता है कि व्यक्ति को बाद में झगड़े नहीं होते उसके परिवार में। देखिए 80% झगड़ों का कारण क्या है कि बाद में झगड़े होते हैं, ये प्रॉपर्टी मेरी है, फादर की ये चीज़ मेरी है, मदर की ये चीज़, ये चीज़ों से बचाने के लिए हमारे को सभी को मेडिटेशन करनी चाहिए। ज्ञान प्राप्त होता है, ध्यान लगता है कि जीवन की सच्चाई क्या है, मौत है। जब व्यक्ति पैदा होता है, पैदा होते ही उसके साथ क्या अटैच होती है, मृत्यु अटैच होती है। हम मौत से बचते कैसे हैं? देखिए, हम अपने शरीर को भोजन देते रहते हैं, बचते रहते हैं। आप भोजन मत खाइए, थोड़े टाइम के बाद पानी मत पीजिए, 2-3 दिन के बाद आप एक्सपायर हो जाएँगे। हम जो मौत को लंबा लेके जाते जाते हैं, भोजन करते हैं, पानी पीते रहते हैं, मेडिसिन लेते रहते हैं, हार्ट की ट्रबल होगी ऑपरेट करा देते हैं, मौत से बचते रहते हैं, लेकिन बच कोई नहीं सकता। किसी को हार्ट ट्रबल है, मेडिसिन लेके उस पीरियड को आगे लेके जाते हैं। उस आगे वाले पीरियड में यदि हम ध्यान लगाने लग जाते हैं, देखिए आपको कोई महाराज गुरुजी बोलते हैं वो आपका पार उतारा कर देगा, वो उनका मैटर हो जाता है। लेकिन जब तक आप अब मेडिटेशन नहीं करते, ध्यान नहीं लगाते, पूजा पाठ अलग मैटर है, धर्म स्थानों पे जाना अलग मैटर है कि वो आप कर्म बना रहे हैं। अगर आप अपने अंदर को साफ करेंगे तभी आपको वो चीजें प्राप्त होंगी। आपका अंदर का साफ है, ग्रहण योग बने चाहे साढ़ सती बने, आपको नुकसान नहीं देगी, क्योंकि आपकी आत्मा साफ है। अगर आपकी आत्मा साफ है, आत्मा किसका अंश है? परमात्मा का अंश है। आपको कष्ट कैसे मिल सकते हैं? अगर मिल भी रहे हैं तो आपको समझ आ जाएगी कि ये इस कारण से मिल रहे हैं, आपको दुख नहीं होगा। ज्योतिष यही सिखाता है कि आपके ग्रह क्या बोलते हैं। इसको यदि हम समझ जाते हैं तो अपने जीवन में देखिए कष्ट तो सभी को प्राप्त होते हैं। भगवान राम जी आए, उनको कष्ट प्राप्त हुए। कृष्ण भगवान जी ने क्या सुख पाया, आप उनकी लाइफ देखिए। हम राधा को याद करते हैं, माता को, कि राधा माता है, क्या सुख पाया धरती पे आके। तो हम सुख की कैसे वो कर सकते हैं कि हमारे को सुख प्राप्त होगा? कर्म कर सकते हैं, मालिक ना बन के, मैनेजर बन के, कि हमने भगवान ने हमारे को भेजा, मालिक वो है, हम मैनेजर हैं, हमने जो काम करना है करना है। जैसे आप जॉब करते हैं, आप चाहे बीमार हैं चाहे कुछ हैं, आपको ऑर्डर आता है एचओडी से कि आप वहाँ जाइए काम कीजिए, आपको करना पड़ता है। सेम यही चीज़ है।
कि हमारा मालिक ऊपर बैठे, हम मैनेजर हैं। हम जैसे कहा जाता है, देखिए दूसरे वे में कठपुतली है, नाच वो ही नचाता है। यदि ये चीज़ समझ में आ जाती है तो सारी चीज़ें अच्छी हो जाती हैं। जैसे देखिए मैं क्यों इस पे ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, सूर्य हम सभी की आत्मा है। अगर किसी का सूर्य नीच का होता है, जैसे अक्टूबर बॉर्न होते हैं व्यक्ति, अक्टूबर से नवंबर तक, उनकी आत्मा क्या है, नीच का सूर्य हो जाता है, सूर्य की पोजीशन खराब है, तो आत्मा में कष्ट रहता है, एक डर रहता है, एक नुकसान रहता है, समझ नहीं आता व्यक्ति को कि वो कर क्या रहा है। ऐसे ही देखिए सूर्य क्या है, जगत की आत्मा। सूर्य ना निकले तो धरती पे जीवन मुश्किल है, ना के बराबर है। वो ग्रह पीड़ित हो रहा है, धरती को जो जीवन देता है, हम सभी को वो जीवन देता है, तो उन चीज़ों का बहुत ज़्यादा हमारे को ध्यान रखना पड़ता है। ग्रहण इसीलिए है कि उपाय क्या है जो मैं आज आपको बता रहा हूँ। अब हम अगली राशि की बात करते हैं, कर्क राशि के लिए। देखिए कर्क राशि के टेंथ हाउस में ये बन रहा है, पोजीशन अच्छी है, लेकिन ग्रहण योग के कारण आपको नुकसान हो सकता है। यदि आप कहीं नो नई जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं, आप कहीं अच्छी जगह जाना चाहते थे, कुछ अच्छी पोजीशन मिल रही है, इस पीरियड में प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन जब छोड़ेंगे, ग्रहण योग में चीज आपने ज्वाइन की है, एलिगेशन कुछ लग सकता है, छोड़ने की पोजीशन अच्छी नहीं होगी। जहाँ शॉर्ट पीरियड के बाद वो चीज़ आपको छोड़नी पड़ सकती है, क्योंकि ग्रहण योग बन रहा है एक महीने के लिए। आपको अच्छी पोजीशन मिल जाएगी, जॉब चेंज करना चाहते हैं, बहुत अच्छी पोजीशन प्राप्त होगी, क्योंकि राहु क्या करता है, बूस्ट करता है। क्या करेगा, आपको जो टेन परसेंट चीज मिलनी चाहिए थाउजेंड परसेंट देगा, बाद में वो नहीं मिलती, व्यक्ति पूरा जिंदगी जॉब नहीं करता कि मैं तो इतनी हाई पोजीशन पे था, मैं ये पोजीशन कैसे लूँ। तो ये पोजीशन में इस समय में हो सकता है अगर आपकी कर्क राशि है, आप जॉब के लिए ट्राई करें, जॉब बहुत अच्छी मिलेगी, चल पाएगी नहीं पाएगी ये आने वाला समय आपको बताएगा, वहां पे नुकसान हो सकता है। पोजीशन अच्छी मिल जाएगी, कोई एलिगेशन लगा के निकाल सकते हैं, क्योंकि ग्रहण योग में आपने वो चीज़ ज्वाइन की है। ग्रहण क्या है, ग्रहण है तो आपके जीवन में भी वो चीज़ लगेगी। किसी के फर्स्ट हाउस में लग रही है, आपका टेंथ हाउस है तो टेंथ हाउस में ये चीज़ आ जाएगी आपकी। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। इस समय अगर आपकी कर्क राशि है तो आपको हार्ट से संबंधित अगर कोई डिसीज है ध्यान, क्योंकि सीधा आपके फोर्थ हाउस को देख रहा है। फोर्थ हाउस क्या होता है, हमारा दिल है, हमारा चेस्ट है, जहां पे दिल है, दिल से संबंधित अगर कोई डिसीज है, एकदम बीपी शूट हो सकता है। इस समय क्या है, गुस्से पे अपने कंट्रोल रखना पड़ेगा, वाद विवाद से दूर रहना पड़ेगा, बगैर बात की टेंशनों से बचना पड़ेगा। किसी तरह का देखिए टेंशन मत लीजिए, समय बदलता है, विचार बदल जाते हैं। समय बदलता है, क्या होता है कि जो आपके दुश्मन है वो भी आपको अच्छा महसूस करते हैं कि नहीं आप अच्छे इंसान हैं। तो इस समय में अगर कोई डिसीजन लेना है जॉब से संबंधित, सोच समझ के लीजिए। अगर आप कहीं देखिए हेल्थ से संबंधित इशू है, बहुत ज़्यादा सोच समझ के लेना है, क्योंकि अगर आपकी देखिए कर्क राशि है, आपका धन भाव का मालिक है, वाणी का मालिक है, जो टेंथ हाउस में पीड़ित हो रहा है। धन से संबंधित अगर किसी को पैसा देते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, वहां पे नुकसान हो सकता है। वाणी का कारक है, आपकी आंख का कारक है, आंखों से संबंधित ट्रबल आ सकती है अगर आपकी कर्क राशि है। वैसे भी देखिए आप पे ढैया चल रही है, तो इस पीरियड में आपको बच के रहना होगा। दान पुण्य कीजिए, शांत रहिए। कुछ चीजें भगवान पे छोड़ दी जाती है, ज्यादा जैसे होता है कि सम, खराब समय में ज्यादा हाथ पैर नहीं मारे जाते कि मैं ये चीज प्राप्त करूं। तो कर्क राशि वालों को अपनी वाणी पे, हेल्थ पे, अगर आप जॉब चेंज कर रहे हैं, जॉब पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। कोई एलिगेशन वगैरह लग सकते हैं बगैर बात पे, क्योंकि टेंथ हाउस में ग्रहण योग बनता है। इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। बाकी सारी चीज़ें आपके लिए ठीक है यदि आप अपना व्यवहार काफ़ी चीज़ों को चेंज करते हैं तो। अब अगर हम अगली राशि की बात करते हैं, लियो सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों के लिए देखिए ये जो ग्रहण योग बन रहा है आपके नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में बन रहा है। आपका मालिक ही आपके भाग्य में बैठ के ग्रहण योग का निर्माण कर रहा है। जो ज्यादा नुकसान होना चाहिए आपको नहीं हो सकता। धार्मिक यात्राएं हो सकती हैं। अगर आपका देखिए सूर्य की पोजीशन अच्छा है, सूर्य के मंत्रों का जाप करते रहते हैं, सूर्य को जल चढ़ाते रहते हैं इस पीरियड में, तो भाग्य से आपको वो सारी चीजें प्राप्त हो सकती है जो अभी तक प्राप्त नहीं हुई सिंह राशि वालों के लिए। संतान से संबंधित अगर आपकी सिंह राशि, आपको बच्चों से संबंधित कोई ट्रबल थी, उसमें आपको एक बहुत रिलीफ मिलता हुआ दिखाई देगा। संतान सुख की प्राप्ति हो सकती है। इन चीजों का आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना होगा। सूर्य के मंत्रों का जाप कीजिए, जाप देखिए भगवान विष्णु जी के मंत्रों का जाप कर सकते हैं, जिसको भी आप सीताराम का जाप कर सकते हैं, कृष्ण भगवान जी के मंत्रों का जाप कर सकते हैं। तो किस कोई से भी आप मंत्रों का अगर जाप करते हैं, या सूर्य भगवान के मंत्रों का जाप कर सकते हैं, जो आपके जीवन में काफी तरक्की के रास्ते खोल सकता है। इस समय देखिए ध्यान कहाँ पे आपको रखना होगा, ये तो आपकी अच्छी चीजें होगी। अपने विचारों में, अपनी सोच में, अपने डिसीजन में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा कि शॉर्ट टेम्पर्ड में आके कोई एकदम व्यक्ति डिसीजन लेता है, मैं ऐसा करता हूँ जब वो करता हूँ, वो आपको नुकसान दे सकता है। एकदम आपका बल जो है, आपका विचार जो है, देखिए थर्ड हाउस पे दृष्टि जाएगी, कार्य क्षमता आपकी बढ़ जाएगी इस पीरियड में। आप जो कार्य को दो दिन में करते थे आप एक दिन में निपटाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ग्रहण योग बना हुआ है। एनर्जी ज़्यादा आ जाएगी, एनर्जी को प्रॉपर यूज कीजिए, नेगेटिव वे में नहीं ले जाते तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा रहेगा। अब हम अगली राशि की बात करते हैं, कन्या राशि वालों के लिए। देखिए कन्या राशि वालों के लिए बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की चीज़ है। आपके अष्टम भाव में बन रहा है, आपकी हेल्थ से संबंधित इश्यू आ सकते हैं। इन लॉज अगर आपके देखिए ससुराल में कोई बड़े बुजुर्ग हैं, उनकी हेल्थ से संबंधित कोई आपको जैसे बैड न्यूज़ भी वहां से प्राप्त हो सकती है कि कुछ हो गया, इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। अपनी वाणी पे, अपनी हेल्थ को, हेल्थ का इशू आपके लिए ज़्यादा इशू इस समय आ सकता है अगर आपकी देखिए वर्गो कन्या राशि है। कन्या राशि वालों को हेल्थ से संबंधित इशू आ सकते हैं, हेल्थ से संबंधित ट्रबल आ सकती है। परिवार में बेवजह के वाद विवाद हो सकते हैं, क्योंकि ग्रहण योग बन रहा है, सारी दृष्टि आपके सेकंड हाउस पे जाती है।
वाणी का भाव हो गया, जहाँ आपका देखिए कोई जैसे होता है कि फेस पे कोई चोट चपेट लग सकती है। बीस तारीख को तो खासकर आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि एक्चुअली में ही ग्रहण बन रहा है। अभी तो योग है, ग्रहण वैसे लग भी रहा है। तो अगर आपकी कन्या राशि आपको इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान लेके चलना पड़ेगा, नहीं तो नुकसान हो सकता है। चोट चपेट लग सकती है, क्योंकि अष्टम भाव को अगर देखा जाए ज्योतिष में, मृत्यु का कारक ग्रह भी माना जाता है कि मृत्यु अगर देखी जाएगी, कॉज क्या होगा, अष्टम भाव देखा जाता है, वहाँ पे सूर्य बैठ गया, बुध है, वहीं पे देखिए क्या है, राहु भी है। तो इन चीज़ों को आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, गाड़ी चलाते समय बहुत ध्यान रखना है। इस समय अगर आप घर की स्टेयर्स वगैरह यूज़ करते हो, बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। चोट चपेट लगने के ज़्यादा चांसेज है अगर आपकी वर्गो राशि है, कन्या राशि है तो। ससुराल से संबंधित अगर कोई इशू है तो इस समय शांतिपूर्वक मामले निपटाइए, नहीं तो वहाँ पर भी कोई इशू बन सकता है। धन के लेन देन में, इन्वेस्टमेंट में बहुत सोच समझ के कार्य कीजिए, नहीं तो आपको आने वाले समय में ट्रबल मिल सकती है। अब हम अगली राशि की बात करते हैं, लिब्रा, तुला राशि के लिए। देखिए, अगर आपकी तुला राशि आपके सेवन्थ हाउस में ये चीज़ बन रही है, सेवन्थ हाउस किसका होता है? आपके पार्टनर का। कि आपका, अगर आप शादीशुदा हैं तो आपकी पत्नी का या पति का सेवन्थ हाउस माना जाता है और सीधी दृष्टि आपके लगन पे जाएगी। बगैर बात के झगड़ों से आपको बचना होगा एक महीने के लिए, नहीं तो देखिए जब तक सत्ताईस अट्ठाईस तारीख तक तो खासकर आपको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि जब तक गुरु नहीं आता, गुरु के कारण क्या होगा, जो राहु का प्रभाव है गुरु कम कर सकता है। बाईस तारीख से आएगा लेकिन डिग्री गुरु की कम होगी, तो सत्ताईस अट्ठाईस तारीख के बाद जो पोजीशन है थोड़ी चेंजेस आ सकते हैं, अच्छी हो सकती है। उससे पहले सभी राशि वालों को बच के रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहेगी। तो देखिए सेवन्थ हाउस में आपके ये चीज़ बन रहा है, हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में ट्रबल हो सकते हैं। इस समय देखिए अगर कहीं आपका डिस्प्यूट चल रहा है हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में, कोर्ट के जारी, वहाँ से आपकी हार हो सकती है, क्योंकि ग्रहण योग बना है, वहाँ जीत नहीं पाएंगे। इस समय अगर आप उस चीज़ को पेंडिंग में छोड़ देते हैं या थोड़ा लटका देते हैं तो आपके लिए बेटर रहेगा, नहीं तो नुकसान हो सकता है। इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। बगैर बात की टेंशनों से बचना होगा कि आपके साथ ऐसा ना हो जाए, क्योंकि ग्रहण योग है, राहु थोड़ा आपको ज़्यादा ट्रबल दे सकता है। और सूर्य वैसे ही देखिए क्या होता है कि नीच की पोजीशन में आपको दृष्टि करता है, तो बहुत ज़्यादा आपको ध्यान रखना पड़ेगा इन चीज़ों का। बगैर बात के वाद विवादों से शत्रु पक्ष आपको ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। और इस समय यदि आप पार्टनरशिप में कहीं काम करते हैं, सेवन्थ हाउस साझेदारी का भी होता है, पार्टनरशिप का भी, तो वहाँ पे क्या हो सकता है कि पार्टनरशिप में बगैर बात के झगड़े हो सकते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती है जो होंगी नहीं, आपको लगेगा कि ऐसा हो सकता है, यानी कि बगैर बात की टेंशन हो सकती हैं, जिसका आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो आने वाले समय में नुकसान हो सकता है। अब हम अगली राशि की बात करते हैं। अगली राशि है वृश्चिक राशि के लिए। देखिए वृश्चिक राशि वालों के सिक्स्थ हाउस में ये चीज़ बन रहा है। इस समय यदि आप कोर्ट कचहरी के मैटर में थे, आपकी जीत निश्चित रूप से है।
अगर आपके शत्रुओं का, आपके शत्रु, आपके दुश्मन आपको तंग करते थे, वहाँ से आपको जीत मिलती हुई दिखाई देगी। नहीं तो इस समय क्या होगा कि शत्रुओं की पोजीशन जो आपके एनिमीज थे, आपको तंग करते थे, या कोई भी व्यक्ति आपको तंग करता था, इस पीरियड में बगैर बात की टेंशनों से आपको बचना होगा। आपके दुश्मनों का जैसे अपने आप ही आपसे दूर हटने लग जाएँगे, क्योंकि ग्रह की पोजीशन ये बताती है, सिक्स हाउस में क्या होता है, छठा भाव, आठम भाव में सूर्य की पोजीशन अच्छी मानी जाती है, क्योंकि क्रूर ग्रह छठे भाव को थोड़ा जैसे दुश्मनों के लिए, नेगेटिव वे के लिए नुकसान कर सकता है। यानी कि आपके जो एनीज में आपको काफ़ी लंबे समय से तंग करते आ रहे थे, इस पीरियड में वो आपसे दूर हटना स्टार्ट हो जाएँगे। यदि आपने धन के लिए अप्लाई किया हुआ था, ऋण रोग शत्रु का भाव है, देखिए आपने लोन के लिए अप्लाई किया था, मिल सकता, लेकिन पैसे की इन्वेस्टमेंट को अच्छे ढंग से लेके चलिए। कई दफ़ा क्या होता है, बैंक से लोन के लिए अप्लाई किया, कोई प्रॉपर्टी के लिए, कोई बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आप कर सकते हैं, लेकिन सोच समझ के कीजिए, क्योंकि ग्रहों की ये पोजीशन बताते हैं कि इस समय आपका लिया हुआ डिसीजन गलत हो सकता है। इस समय कहीं आपका फंसा हुआ पैसा वो आपको प्राप्त हो सकता है। धन से संबंधित मैटर में आपको एकदम से उछाल जाए, एक, एकदम से आपको चीज़ें प्राप्त हो सकती हैं जो आपके लिए फायदेमंद रहेंगी। इन चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं, अगर आपकी वृश्चिक राशि है तो आपको बहुत ज़्यादा जीवन में फ़ायदा रहेगा, क्योंकि बताने का मतलब ये होता है कि आने वाले समय में आपके साथ ऐसी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। देखिए, ज्योतिष क्या संभावनाओं का शास्त्र है कि हो सकता है, ये नहीं होता कि हंड्रेड परसेंट चीज़ होगी। हो सकता है अगर आपके विचार अच्छे हों, आप पूजा पाठ करते हो, इस पीरियड में आप दान पुण्य ज़्यादा करते हो, जो आपको नुकसान होने वाला नहीं हो सकता। यानी कि हंड्रेड परसेंट जो चीज़ है टेन परसेंट हो सकती है, जहाँ आस पास से चीज़ निकल जाती है, वो चीज़ों का असर रहता है, क्योंकि हमारा व्यवहार, हमारा दान पुण्य, हमारी चीज़ें, हमारी सोच, हम कितना मेडिटेशन करते हैं, वो हमारे जीवन पे बहुत ज़्यादा असर डालते हैं। अब हम अगली राशि की बात करते हैं, धनु राशि वालों के लिए। देखिए, धनु राशि वालों, अगर आपकी धनु राशि आपके फिफ्थ हाउस में ये चीज़ बन रही है, संतान भाव होता है, बुद्धि का भाव होता है। इस समय देखिए क्या राहु की पोजीशन, सूर्य की पोजीशन, बुध की पोजीशन के गुस्से में आके, तैश में आके एकदम से कोई डिसीजन मत लीजिए। कोई भी लेना सोच समझ के लीजिए कि आपको आने वाले समय में यानी कि नुकसान ना रहे। कई दफ़ा व्यक्ति क्या होता है, कोई कुछ बोलता है, एकदम व्यक्ति डिसीजन ले लेता है कि मैं ऐसा करता हूँ। इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो नुकसान हो सकता है। संतान से संबंधित कोई ट्रबल थी, अगर आपकी धनु राशि है, आप फीमेल है, प्रेग्नेंट है, तो इस समय खास आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि आपके पंचम भाव में ये चीज़ बन रही है। वैसे भी देखिए, कहा जाता है ग्रहण के समय प्रेग्नेंट लेडी को बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है। उसके बारे में आप परिवार के किसी बड़े बुजुर्ग से राय ले सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए उस पीरियड में।
तो देखिए, वैसे 20 तारीख को ग्रहण लग रहा है, एक महीने के लिए ये योग बन रहा है। अगर आपकी धनु राशि है, आप फीमेल हैं, प्रेग्नेंट है, बच्चे से संबंधित कोई इश्यू आ सकते हैं, बच्चे से संबंधित कुछ ट्रबल आ सकती है, उस चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। फिफ्थ हाउस में बन रहा है, क्योंकि फिफ्थ हाउस संतान भाव माना जाता है। फिफ्थ हाउस क्या हमारी बुद्धि है, बुद्धि भ्रमित हो सकती है या बुद्धि से संबंधित कुछ चीज़ें ट्रबल में आ सकती हैं। लेकिन अगर देखिए 28 तारीख के बाद सिचुएशन चेंज हो सकती है, धन का लाभ हो सकता है, जो आपके कार्य पेंडिंग थे आपके निपट सकते हैं। सारी चीज़ें खराब नहीं होती, आपके ग्रहों की पोजीशन, आपके व्यवहार की चीज़ें भी आपको बहुत ज़्यादा असर दिखाती हैं। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। धन के लाभ होते हुए दिखाई देंगे इस पीरियड में। यदि आप धन से संबंधित कोई कार्य करना चाहते हैं, बिजनेस में आपको बहुत ज़्यादा यात्राएं करनी पड़ सकती है, हेल्थ से संबंधित कोई इश्यू आ सकती है, क्योंकि वर्क प्रेशर एकदम से बढ़ सकता है, जो आप सोच भी नहीं सकते कि एकदम काम का प्रेशर बढ़ जाएगा कि आपको कुछ भी समय नहीं मिलेगा अपने परिवार के लिए, अपनी हेल्थ के लिए। इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। अब हम अगली राशि की बात करते हैं, कैप्रिकॉर्न मकर राशि के लिए। देखिए, अगर आपकी मकर राशि आपके फोर्थ हाउस में बन रहा है, फोर्थ हाउस क्या होता है? हमारे हार्ट का भाव होता है, दिल। अगर किसी का दिल देखना है उसका फोर्थ हाउस देखा जाता है कि दिल की पोजीशन क्या, ऑपरेशन होगा नहीं होगा। यदि आपकी देखिए इस समय मकर राशि है, साढ़े सती चल रही है, उतरती हुई ये पोजीशन आपके फोर्थ हाउस में बन रही है, हेल्थ से संबंधित कोई इश्यू आ सकती है, माता की हेल्थ खराब हो सकती है, आपकी हेल्थ खराब हो सकती है। सबसे ज़्यादा फोकस आपको आपकी हेल्थ पे देना होगा, नहीं तो ट्रबल आ सकती है, क्योंकि ग्रहों की पोजीशन दिया। देखिए फोर्थ हाउस क्या होता है, माता, संपत्ति, घर, वाहन, भवन का माना जाता है। गाड़ी चलाते समय बहुत ज़्यादा आपको इस समय ध्यान रखना होगा। यदि कोई प्रॉपर्टी ले रहे हैं तो आपको खास ध्यान रखना होगा कि बाद में आपको पता चल सकता है कि प्रॉपर्टी में तो डिस्प्यूट था, बाद में आप फंस सकते हैं, क्योंकि फोर्थ हाउस से संबंधित जो भी चीज़ें हैं उसमें थोड़ी ब्रेक लग सकती है, उसमें कुछ आपको ट्रबल मिल सकती है। इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा यदि आपकी मकर राशि है। देखिए फोर्थ हाउस में बनेगा, जिस राशि के जिस भाव में बनता है उससे संबंधित ट्रबल जनरेट होती होती है। बचने का देखिए राशि के अनुसार बताने का मतलब क्या है कि हर राशि वाले के लिए डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें रहेंगी। तो मकर राशि वालों को बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, माता की हेल्थ का ध्यान रखना है, अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है, अपने खान पान का ध्यान रखना है। और देखिए सीधी दृष्टि आपके कर्म भाव पे जाती है, जहाँ से जॉब देखी जाती है। जॉब में बगैर बात के एलिगेशन लग सकते हैं। अगर आप देखिए धन से संबंधित किसी बैंक में काम करते हैं, जहाँ आप अकाउंट्स का काम करते हैं, पैसे के लेन देन में कोई आप पे ऐसा एलिगेशन लग सकता है जो आपने किया नहीं होगा, क्योंकि ग्रहण योग बना कार्य स्थान पे आपको नुकसान दे सकता है। इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। अगर आप जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, पैसों के लेन देन में जैसे कई दफ़ा वर्बली बंदा बात कर देता है कि मैं ऐसा कर दूंगा, लिखा पढ़ी के अलावा बात मत कीजिए, नहीं तो वहाँ फंस सकते हैं। अब हम अगली राशि की बात करते हैं, कुंभ राशि के लिए। कुंभ राशि वालों के लिए क्या है, देखिए कि थर्ड हाउस में लग रहा है।
उससे क्या रहेगा कि एकदम से आपका जो बल है, आपके कार्य क्षमता है, एकदम बूस्ट हो सकती है। इस समय आपका देखिए कम्युनिकेशन का भाव क्या होता है, थर्ड हाउस देखा जाता है। शादी विवाह में भी ये चीज़ देखी जाती है कि हस्बैंड वाइफ का रिलेशन कैसा रहेगा, थर्ड हाउस। अगर व्यक्ति का थर्ड हाउस खराब हो जाता है तो हस्बैंड वाइफ में क्या होता है कि बातचीत कम होती है, व्यक्ति को समझ नहीं आता कि मेरे को बात कहाँ पे क्या करनी है। अगर आपके देखिए कुंभ राशि है, साढ़ सती चल रही है, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहते हैं। उसके अलावा आपका यहाँ पे ये योग बनने से क्या होगा कि कुछ गलत डिसीजन आपके हो सकते हैं। दोस्त मित्र यारों से या भाई बहनों से बगैर बात के झगड़े हो सकते हैं, जहाँ देखिए कुछ रिलेशन भी टूट सकता है। रिलेशन टूटने का मतलब यहाँ पे ये नहीं कि हस्बैंड वाइफ का रिलेशन में ब्रेक हो जाएगा या कहीं आपका लव अफेयर चल रहा है वहाँ पे ब्रेक हो जाएगा। आपके फैमिली मेंबर के साथ, भाई बहनों के साथ झगड़े हो सकते हैं, ज़्यादा हो सकते हैं, आपको ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो वहाँ पे नुकसान हो सकते हैं। आपका देखिए क्या फ्रेंड सर्कल देखा जाता है थर्ड हाउस से, वहाँ पे नुकसान हो सकते हैं। कम्युनिकेशन स्किल, आप बात कैसी करते हैं, किसी से क्या टैकल करते हैं, वहाँ पे नुकसान हो सकता है ओवर कॉन्फिडेंस के कारण। कई दफ़ा आप अपनी लाइफ में मिलते होंगे, सामने वाला पता चल जाता है ओवर टॉक कर रहा है, ओवर कॉन्फिडेंस में नुकसान में चला जाएगा। वहाँ पे ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा सोच समझ के करनी है, किसी से बात करनी है। भाई बहनों से अगर देखिए कोई डिस्प्यूट है एक महीने के लिए आप थोड़ा दूर हट जाइए तो ठीक है, नहीं तो चीज़ें ज़्यादा ब्लास्ट हो सकती हैं। बीस तारीख को वैसे ग्रहण लग रहा है तो आपको बहुत ज़्यादा इन चीज़ों का ध्यान रख के चलना होगा, नहीं तो नुकसान हो सकता है, भाई बहनों के रिश्ते टूट सकते हैं, कोई एलिगेशन लग सकता है, हेल्थ से संबंधित इशू आ सकता है, इन चीज़ों का आपको बहुत ध्यान लेके चलना पड़ेगा। अब अगर हम अगली राशि की बात करते हैं, आखिरी राशि मीन राशि। मीन राशि है तो देखिए आपके सेकंड भाव में ये चीज़ जनरेट हो रही है, ग्रहण योग जो बन रहा है। सेकंड हाउस क्या होता है, वाणी का होता है। सेकंड हाउस क्या होता है, हमारे परिवार का होता है। सेकंड हाउस क्या होता है, हमारे धन भाव का होता है कि आपका बैंक बैलेंस कितना होगा, सेकंड भाव सभी का बताता है। धन से संबंधित अगर आप बात करते हैं, इस पीरियड में पैसे के लेन देन का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए कि किसी ने आपको बोल रखा था पेमेंट देगा, हो सकता है उसको आगे से ना मिले, आप फंस सकते हैं। अगर आप बिजनेस करते हैं जहाँ आपने कहीं पैसे की आगे कमिटमेंट कर रखे, इस समय में आपको वहाँ पे नुकसान हो सकता है, क्योंकि ग्रहण की पोजीशन ये क्या है कि आपके जीवन में अप डाउन कर सकती है। परिवार में बेवजह के वाद विवाद हो सकते हैं। धन आपका परिवार है, परिवार में देखिए आपके भाई बहनों से या अगर शादीशुदा है तो बच्चों से कोई ऐसे डिस्प्यूट हो सकते हैं जो आने वाले समय में आपको नुकसान दे सकते हैं। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। देखिए इस समय क्या आपकी आई से संबंधित ट्रबल आ सकती है, आंखों से संबंधित ट्रबल आ सकती है, या बेली बटन से नीचे के जो पार्ट होते हैं आपका, वहाँ पे भी कोई डिसीज या कोई चीज़ ऑपरेट हो सकती है। इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा, क्योंकि ग्रहण योग है, सूर्य का बन रहा है, सूर्य सभी ग्रहों का राजा है, ये हमारे को नुकसान दे सकता है। इनका हम सभी को बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। यदि हम ध्यान रखते हैं तो देखिए उन चीज़ों से बच सकते हैं। ये था अभी बारह राशियों का कि आने वाले समय में हमारे जीवन पे क्या असर पड़ सकता है।
देखिए, व्यवहार के अनुसार अच्छी चीज़ें भी प्राप्त होती हैं, बुरी भी चीज़ें होती हैं। कईयों की जन्म कुंडली बहुत अच्छी होती है, उनका व्यवहार खान पान उनको बहुत ज़्यादा गिरा रहा होता है। यदि व्यक्ति इन चीज़ों को समझ जाता है तो हम अपने जीवन को काफ़ी हद तक सुधार सकते हैं। क्योंकि ग्रहों की अनुसार किसी का ग्रह देखिए, जुपिटर अगर फोर नंबर में बैठा है, जुपिटर अगर नाइन में बैठा है, जुपिटर अगर मीन राशि में बैठा है, तो व्यवहार में व्यक्ति को बहुत ज़्यादा अपना ध्यान रखना पड़ता है, बातचीत में ध्यान रखना पड़ता है, खान पान में ध्यान रखता है। यदि हम इन चीज़ों पे ध्यान रख लेते हैं तो हमारे को फायदा रहता है, नहीं तो नुकसान रहता है। ज्योतिष हमारे को यही सिखाता है कि ग्रहों की गणना के अनुसार, ग्रहों की मूवमेंट के अनुसार हमारे जीवन पे असर क्या पड़ने वाला है। यदि हम समझ जाते हैं, बच जाते हैं, नहीं तो कई दफ़ा देखिए कई एक्सीडेंट होता है, व्यक्ति सोचता है मैं ना निकलता, मैं ऐसे ना करता, बच जाता। क्योंकि बताने का ये मतलब कि आपकी राशि के साथ ऐसी चीज़ हो सकती है। राशि अगर आपको नहीं जानते तो अपनी जन्म कुंडली दिखा के आप पूछ सकते हैं कि आपकी राशि क्या है, नहीं तो आप, आपका जो नाम का अक्षर है, फर्स्ट नेम है, उसके अनुसार भी आप अपनी राशि देख सकते हैं कि आपकी राशि बनती क्या है। कई दफ़ा क्या होता है, जो जो आपके बोलने चालने का नाम है, जैसे के नाम है या एस नाम है, उसके अनुसार आपकी राशि क्या बनती है, उसके अनुसार भी आप ये देख सकते हैं कि आपके जीवन पे आने वाले समय में क्या असर पड़ सकता है। और देखिए आने वाले टाइम में क्या होगा कि अभी आने वाले समय गुरु चंडाल योग बनने वाला, उसके बारे में भी आपको विस्तार से बताऊंगा कि किस किस राशि वालों को बचना पड़ेगा। जैसे देखिए आज का राशि अभी मैंने बताया ग्रहण योग का, मेष राशि, तुला राशि और मिथुन राशि वालों को और वृश्चिक कन्या राशि वालों को, स्पेशली चार राशि वालों को काफ़ी ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, काफ़ी ज़्यादा अपने डिसीजन में बहुत ज़्यादा सोच समझ के लेने की ज़रूरत है, नहीं तो ट्रबल आ सकती है। यदि हम देखिए सोच समझ के अपने डिसीजन लेते हैं तो हम उन चीज़ों से बच सकते हैं, नहीं तो नुकसान हो सकता है। ये चार राशि, मेष राशि वालों को काफ़ी ध्यान देने की ज़रूरत है एक महीना। और दूसरी राशि देखिए आपकी अगर वृषभ राशि है, उनको बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। और ये कन्या राशि वालों को बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, और मकर राशि वालों के लिए, क्योंकि इनके फोर्थ हाउस में, एट्थ हाउस में ये हमारे को काफ़ी नुकसान दे सकते हैं यदि हम उपाय करते हैं। यदि आप उपाय जानना चाहते हैं कि आने वाले समय में आपको कैसा रहेगा, आप अपनी जन्म कुंडली दिखा के किसी से भी पूछ सकते हैं, मेरे से भी संपर्क कर सकते हैं, नहीं तो आपको जो अच्छा लगता है आप उससे पूछ सकते हैं कि आने वाले समय में ये जो ग्रहण योग है हमारे जीवन पे क्या असर डालने वाला है। क्योंकि कई दफ़ा क्या होता है, छोटे से उपायों से हम अपने जीवन को बहुत ही ज़्यादा दुख तकलीफों से बचा सकते हैं। अगर आपकी जन्म कुंडली ये बताती है कि क्या होने वाला है क्या नहीं, अगर आप उपाय कर ले तो वो चीज़ें हट जाती हैं, कट जाती हैं। यदि हम इन चीज़ों को मान के चलते हैं तो हम अपने जीवन में बहुत हद तक तरक्की प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि ज्योतिष हमारे को यही सिखाता है बचने के उपाय।
वैदिक ज्योतिष है, देखिए इसके किए गए उपाय कभी नुकसान नहीं देते। वैदिक ज्योतिष है कि वैदिक ज्योतिष में पूजा पाठ, भगवानों की पूजा की जाती है कि किस पूजा के द्वारा हम कौन से ग्रह को शांत कर सकते हैं। यदि हम ये चीज़ें समझ के अपनी जन्म कुंडली किसी को दिखा के बात कर सकते हैं तो हम काफ़ी हद तक कष्टों से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था देखिए बारह राशियों का राशिफल के हमारा कैसे रहने वाला एक महीने का। सैटरडे के दिन फिर बात करेंगे कोई नया टॉपिक लेके कि आने वाले समय में हमारे जीवन में क्या उतार चढ़ाव या क्या अच्छी चीज़ें रह सकती हैं। अच्छे योगों के बारे में कई दफ़ा आपको बताता हूँ कि कौन से अच्छे योग हैं हमारे जीवन को आगे लेके जाते हैं और कौन से खराब योग हैं हमारे को नुकसान दे सकते हैं। और देखिए ज्योतिष से संबंधित यदि आपको कुछ पूछना है, अपनी जन्म कुंडली दिखानी है, विस्तार से अपने जीवन के बारे में जानना चाहते हैं कि आपका जीवन कहता क्या है, तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है O seven four three two triple one four five two. इस पर संपर्क करके आप अपने जीवन के बारे में जान सकते हैं। अभी समय समाप्त हो रहा, आज प्रोग्राम खत्म करने का आज्ञा दीजिए। सैटरडे के दिन फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।